यहाँ पे जी संजय जी शेव कर रहे हैं। सुबह सुबह उन्होंने ब्रश भी कर लिया है और अब सब कुछ ऑन द गो, गाड़ी के ऊपर ही, गाड़ी के साथ। यहाँ पे अब बज रहे हैं सुबह के साढ़े छः साढ़े छः।
साढ़े छः बजे साढ़े छः। और इंडियन टाइम है चार बजे।
इंडियन टाइम है चार बजे। बाकी सब सो रहे हैं अभी गाड़ी में एंड संजय जी तैयारी कर रहे हैं आगे की और सबको इंस्पायर कर रहे हैं। एंड बहुत ही इन्होंने minimum amount of water use किया ये छोटे से मग में। और अब फटाफट ये शेव भी कर लेंगे and is ready to go. एक मिनट की शेव।
दोस्तों गुड मॉर्निंग। आज है क्या है डेट तो मैं भूल ही गया।
ट्वेंटी सिक्स।
आज ट्वेंटी सिक्स है। आज है ट्वेंटी सिक्स अगस्त। कल हम बहुत मुश्किल से चाहे <laughs> यार, लेकिन दोस्तों प्लीज़ मजाक मत उड़ाना, मेरे चेहरे पे शेव लगी हुई है।
<laughs>
तो कल हम बड़ी मुश्किल से रात को यहाँ क्रॉस कर पाए और क्रॉस करने के बाद भी पता लगा कि आगे रोड बंद है, तो हमें यहाँ पार्किंग में ही रात को सोना पड़ा। तो मेरे फ्रेंड आपको ये गाड़ियाँ दिखाते हैं, देखो पार्किंग में लगी हुई है तीन चार गाड़ियाँ यहाँ पे, ये सारे लोग गाड़ी में हैं। यहाँ पीछे एक बस थी तो कुछ लोग बस में ट्रांसफ़र होकर सो गए हैं। तो मैं इस गाड़ी में था तो मुश्किल से दो तीन घंटे में सो पाया हूँ। तो अब मेरी नींद जल्दी खुल गई तो मैंने फटाफट ब्रश किया, अपना फेस धोया और अभी मैं <laughs> शेव कर रहा हूँ कि मैंने कहा रेडी हो जाता हूँ तो फिर एक ही कार्यक्रम बचेगा, नहाना तो आज है नहीं। तो ट्रैकिंग का बड़ा फायदा हो रहा है, माउंटेनियरिंग का, ट्रैकिंग का, carcamping का, क्योंकि इस तरीकों की चीज़ें मैं पहले भी कर चुका हूँ कई बारी, तो मेरे लिए कोई ऐसा अननेचुरल नहीं है कि ऐसी सिचुएशन को भी इंजॉय करना। तो let me finish my shaving, then I will get back to you. ये इमिग्रेशन कस्टम्स के बाहर थोड़ा पार्किंग के नीचे जाने के बाद एक टॉयलेट ब्लॉक मेरे को मिला है और कल ही के लोगों ने वार्न कर दिया था, जो लोकल थे, जिस शॉप में मैं बैठा था, कॉफ़ी पी रहा था, कि यहाँ पे बहुत ही डर्टी होगा, स्टिंकिंग है। तो मैं यहाँ खुद चेक करने आया हूँ। तो देखिए हिंदुस्तान में हम क्या बोले, तो यहाँ पे ये लीजिए, कोई पानी नहीं आ रहा है इसके अंदर और अंदर तो आप घुस ही नहीं सकते, यहाँ इतना स्मेल है अंदर। तो मैं वापस जा रहा हूँ, तो सोचा था कि इस मॉर्निंग का काम मेरा हो जाएगा। मैं शेव और ब्रश कर चुका हूँ, उल्टा बोल गया हूँ, ब्रश और शेव कर चुका हूँ। अब मैं वापस जा रहा हूँ अपनी पार्किंग की तरफ। ये लिखा हुआ है इम्पोर्ट, नहीं दिखाई देगा अंधेरे में, इम्पोर्ट कार्गो इंस्पेक्शन। तो अभी तो दोस्तों सारे मेरे साथी सोए हुए हैं कुछ, और मैं जा रहा था अभी टॉयलेट के लिए, लेकिन कुछ नहीं हुआ।
क्योंकि उसके अंदर तो आप स्मेल ही बर्दाश्त नहीं कर सकते, जाना तो बहुत दूर की बात है। और मैं वापस जा रहा हूँ अपना पार्किंग की तरफ। मैं तो डर के मारे ना अपना स्टोव लेके आया, ना ब्यूटेन सिलेंडर लेके आया। और यहाँ देखिए स्वाति जी को, ये तो सब सामान रख के लेके आ गई और इनका सब थ्रू भी हो गया कस्टम से। तो लगता है हम ना डरते कुछ ज़्यादा हैं, थोड़ा बहुत हिम्मत रखनी चाहिए। अब देखो इन्होंने हिम्मत रखी और अब क्या मज़े से। और इनकी कार जो है ना इलेक्ट्यूरस जी फोर सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है पूरे ग्रुप में। ये दोनों मियाँ बीवी अपनी गाड़ी में हैं और ये देखिए इनके सूटकेस वगैरह, पानी का कंटेनर कैसे बंजी कॉर्ड से फर्स्ट क्लास जमा हुआ है। और ये देखिए फर्स्ट क्लास इनकी चाय बन रही है। कुप यहाँ इंतज़ार कर रहा है, सोच रहा है कि शायद मेरे को भी कुछ मिल जाए। जैसे नहीं होता खाना बना होता है और सारे लोग आसपास बहुत सारे जमा हो जाते हैं, मैं नहीं बता रहा कौन जमा होते हैं, पूँछ हिलाते रहते हैं कि शायद कुछ मिल जाए। तो ऐसे यहाँ पे भी लोग इंतज़ार कर रहे हैं, मैं भी <laughs> इंतज़ार कर रहा हूँ लाइन में कि शायद स्वाति जी मेरे को भी कुछ बोल दे कि थोड़ा सा ले लो आप, तो शायद इतना प्यार से बोलेंगे तो मैं मना नहीं कर पाऊँगा। आगे देखते हैं कि बोलती है या नहीं बोलती है। तो यहाँ बन रही है चाय। खैर वैसे मैं चाय पीता भी नहीं हूँ तो इसलिए मेरे को कोई टेंशन नहीं है, तो मेरा तो बढ़िया <laughs> हिसाब किताब है। इंडियन टाइम साढ़े पाँच और यहाँ का टाइम आठ बजे, और अब काफ़ी चांदनी हो गई है तो आप देख पाएंगे हम कहाँ पे हैं। तो हमें उस वैली में जाना है, gyrong, जिनको ये gyrong भी बोलते हैं, कोई लोग क्यूरिंग बोलते हैं। और ये आप देख लीजिए चाइना के पहाड़, और ये पार्किंग में गाड़ियाँ खड़ी हैं हमारी। और एक बंदे ने तो चाय वाय बना के खाखरा भी खा लिया है, वो हाईलेक्स है। ये अमरजीत सिंह जी की गाड़ियाँ हैं। ये उधर पार्किंग है, ये पीछे कंसल्टेट है, कंसल्टेट नहीं, कस्टम एंड इमिग्रेशन है चाइना का। ये बस थी ना ब्लू वाली, उसमें कुछ लोग सो गए थे। और इधर ये गाड़ियाँ खड़ी हैं। और ये पजेरो है, पजेरो के पीछे लैंड क्रूज़र खड़ी हुई है उधर। और ये आपको मैं नदी दिखाता हूँ, इस नदी ने ही आगे की सड़क तोड़ दी है। तो ये देखिए, ये है नदी। मेरे को तो लगता है ये सड़क यहाँ पे भी टूटी हुई है, थोड़ा सा ही नीचे जाके ये सड़क टूटी हुई है। मैं जाके देखता हूँ, पैदल जाके देखता हूँ ये सड़क कहाँ टूटी है, क्योंकि यहाँ से तो ऐसा लग रहा है कि सड़क इधर ही टूट गई है, आपको ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। देखो ना, ये बिजली के खंभे हैं और उधर ये जो पानी बह रहा है, ये मेरे को लगता है सड़क के ऊपर से ही बह रहा है। तो अभी जाता हूँ मैं वहाँ, देख के आता हूँ। इसके आगे ना जा नहीं सकते, यहाँ पे चेक पॉइंट लगाया हुआ है, अभी बंदे तो कोई है नहीं। और मेरे को नहीं लगता कि यहाँ पे सड़क कुछ बची है। ये जो आगे आपको खंभे दिखाई दे रहे हैं ना बिजली के, उसके पीछे और पहाड़ के बीच में एक सड़क हो सकती है, लेकिन वहाँ पे भी ना तारे लगाई हुई लग रही है मेरे को, तो वहाँ हो सकता है कि सड़क बह गई हो। क्योंकि ये देखो ना इधर, ये दिख रहे हैं आपको वायर, वायर लगी हुई है ये ब्लू बोर्ड के उधर।
तो ये सड़क उसके पीछे हो सकता है पूरी डैमेज हो गई हो। और वहाँ पे भी मेरे को कैमरे भी नज़र आ रहे हैं। देखो ये लगा हुआ है ये कैमरे, ये ऑब्वियसली सड़क के ऊपर लगे होंगे। तो उसके बगल में सड़क है नहीं है यहाँ से इतना नहीं पता लग रहा है, लेकिन जहाँ तक मेरे को लग रहा है कि सड़क नहीं है, क्योंकि ये रिवर बहुत छोटी होती थी, ये काफ़ी बड़ी हो गई है अब यहाँ पर। चलो पता लगेगा क्या हो सकता है, नहीं तो फिर यहीं पे रहना पड़ेगा या पता नहीं क्या करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं यहाँ पे। See, this guy is going on cycle. <laughs> Annie,
This young man come from Shanghai. He already, yeah, he already, he will go to Nepal and India.
he has come from Shanghai. And where is he going? He'll go to Nepal in India.
Yeah, yeah, yeah. That's his plan. And he already uh leave home for more than 200 days.
And more than 200 days. And he,
Yes, he will go back home before the Spring Festival. I just talking to him.
he knows, uh, he knows English?
Uh, let me see. 你会说英语吗？
呃，不大会。
哦
You don't know English?
He wanna talk with you. <laughs>
You know English?
他是不太会。
啊，
No, because when he goes to India, how he will, uh, talk to people, huh?
是哦，
没
And she is Annie, our guide in this, uh,
那如果你去印度，那你怎么跟人家说话？
呃，手机
green jacket.
哦，he have the translation app.
Translation app.
Yeah, he has translation app.
Okay.
呃，我我问他，就从印度这骑车骑到巴基斯坦可以骑吗？
啊哦He wanna ask you if you wanna ride from India to Pakistan.
What is he saying?
Is that possible?
हाँ, it is possible.
Possible.
Yeah.
Yeah. It's
Breakfast की तैयारी हो रही है। ये देखिए क्या बढ़िया सेटअप किया हुआ है। होंडा का छोटा सा जेन सेट है और आपका इंडक्शन है। फर्स्ट कप पानी गर्म हो गया है, इतना बड़ा प्रेस्टीज का केटल है। ये देखिए कैसे इसमें पानी बॉयल हो गया है और कॉफ़ी और ये मिराज के पराठे चल रहे हैं। और यहाँ ये साइकिलिस्ट को भी ऑफर किया। ये Annie is also having the breakfast with us. Finally we are on the roll, now moving towards Gyirong. So now we have to move in convoy because there won't be any network. So although we are connected with, uh, walkie-talkies, लेकिन अब जो लीड कार है जो आगे है वो आगे ही रहेगी और कोई आगे पीछे नहीं होगा अब। और जो स्वीप कार है वो सबसे पीछे रहेगी, बाकी लोग उनके बीच में रहेंगे। अभी तक तो हम मटर गश्ती कर रहे थे, आगे पीछे आगे पीछे, अब एक साथ चलेंगे। तो इस रोड पे अब मैं दूसरी बारी आ रहा हूँ, 2019 में पहली बारी आया था। तो देखते हैं आगे कहाँ पे सड़क टूटी हुई है। सुबह तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि सड़क पूरी वॉश ऑफ हो गई है, दूर से देखने में ऐसा लगता है, पास जाओ तो सड़क दिख जाती है। तो अब चाइना की धरती पर पहला हमारा कदम है, मतलब इमिग्रेशन के बाद तो हम रात को पार्किंग में थे, ड्राइविंग अब प्रॉपर अभी शुरू हुई है। तो यहाँ गाड़ी की स्पीड लिखी हुई है 70। तो ये तो खैर बहुत नॉर्मल सी वाटर क्रॉसिंग है, लेकिन आप यहाँ देख रहे हो ना कैसे ये पानी सड़क पे आ गया है यहाँ से।
ये लगे हुए हैं यहाँ कैमरा स्पीड कैमराज भी होंगे नॉर्मल कैमराज भी होंगे। ये देखो जो मैं आपको बता रहा था ना कल भी कि ये पानी जो है ना एकदम सड़क के लेवल से बह रहा है। तो थोड़ा सा भी पानी ऊपर आएगा और वो सड़क पे आ जाएगा। अभी थोड़ा नीचे हुआ है। जैसे जैसे हम आगे जाएँगे ना, ये सड़क उठती चली जाएगी ऑल्टीट्यूड गेन करना है। और आज की जो बात सुनने में मेरे को आई है कि हम gyrong में थोड़ा सा रुकेंगे, वहाँ पे सिम वगैरह लेंगे और जिनको करेंसी एक्सचेंज करना है एटीएम से पैसा विड्रॉ करना है वो करेंगे, क्योंकि सब कुछ ये gyrong में ही होगा। gyrong और gyrong एक ही जगह है। और उसके बाद ये कह रहे हैं कि आज रात को हमें EBC रुकना है, क्योंकि कल रात को हमारा gyrong में बुकिंग था, जो अब हमारा वेस्ट हो गया, क्योंकि हमारे, हम तो सोए पार्किंग में ही, कार में सोए क्या, सारी रात जगह ही रहे। तो आज EBC जो कि 5200 मीटर की हाइट पे है और इस समय हम हैं अठारह हजार अठारह सौ मीटर की हाइट पे। तो 1800 मीटर की हाइट से 52 मीटर की हाइट पे जाना और उसके बाद वहाँ पे रात को रहना, ये अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है। तो देखते हैं, क्योंकि बाकी तो किसी को इसकी कोई चिंता ही नहीं है कि हम कहाँ जा रहे हैं, किस हाइट पे सोएँगे। लेकिन क्योंकि हम लोग तो ट्रैकिंग और माउंटेनिंग करते हैं तो इस बात का अंदाज़ा मेरे को है कि ये कितना टफ होने वाला है, क्योंकि बॉडी आप बॉडी को एक्लेमेटाइज करने का कोई मौका ही नहीं दिया जा रहा है और मेरे को नहीं पता कितने लोग डायमॉक्स पे भी हैं।
यही थोड़े रास्ते के कारण हमारे दो दिन खराब हो गए, नहीं तो हम परसों यहाँ से निकल चुके होते। तो ये थोड़ा सा सेक्शन था, पता नहीं आगे भी ऐसा सेक्शन आएगा या नहीं आएगा। मेरे को लगता है we are through the bad road.
ये दूसरा सेक्शन आ गया है बैड रोड का, लेकिन ये लोगों ने बहुत जल्दी इसको इतना तो ठीक कर दिया कि गाड़ियाँ जा सके, और ज़रूरी भी था क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ बॉर्डर पे फंसे थे। आज हम ईशा डिसाइपल्स से पहले निकल गए हैं, वो लोग शायद अभी तक होटल में ही सो रहे होंगे या लेट हो गए हैं, तो ये चलो अच्छा है कि हम उन लोगों से पहले निकल गए हैं। कल वो हमारे आगे थे, इमिग्रेशन में बहुत समय हमारा उसके कारण लग गया। अब वो स्ट्रेच आ गया जिसपे इन्होंने वन वे कर रखा है, तो अभी बॉर्डर से gyrong के लिए छोड़ रहे हैं और ये ये लोग बॉर्डर की तरफ जाएँगे। तो ये एक लंबी लाइन लगी हुई है क्योंकि आगे दो गाड़ियाँ तो एक साथ पास कर ही नहीं सकती हैं सड़क टूटने के कारण। तो अभी देखो दोस्तों, अब हम सड़क के दूसरी तरफ ड्राइव कर रहे हैं, तो यहाँ बहुत बड़ा जाम नहीं है, मतलब बहुत बड़ी लाइन नहीं है। ये ख़त्म हो गई लाइन। अब हमारा पहला यू टर्न आया हेयर पिन बेंड।
तो ये हमारा यू टर्न पूरा हो गया है। अब हमें टूटी हुई सड़कें नहीं मिलेंगी। तो जो हमने रसुवागढ़ी आने के टाइम में रोलर कोस्टर राइड किया था, अब नहीं, अब तो स्मूथ स्मूथ राइड चलेगी। यही है यही है गिरोंग, जिसको जिरोंग भी प्रोनाउंस करा जा रहा है, क्योंकि मेरे को याद आ गया है इस सिटी को देख के।
जिरोंग भी कहते हैं जिरोंग जिरोंग
लेकिन ये कुछ पहले से ज़्यादा अच्छी लग रही है। या तो हम आउटर है रोड के, अभी हम शहर के अंदर वाली सड़क पे नहीं गए हैं। तो अभी शहर के अंदर वाली सड़क पे जाएँगे तो फिर मेरे को और याद आ जाएगा, क्योंकि यहाँ हमने कॉफ़ी और बेकरी आइटम्स वगैरह हमने लिए थे तो कोई यहाँ पे खाने की ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई थी। थोड़ी बहुत शॉपिंग भी की थी। शॉपिंग क्या की थी? नेल कटर लिया था बस। <laughs> और ये देखिए यहाँ डेलेक्सी इलेक्ट्रिक राइट साइड पे पुलिस स्टेशन है यहाँ का। अच्छा ये क्या कर रहे हैं भाई? क्या हमें पुलिस स्टेशन में जाना है क्या? gyrong police station में सब गाड़ियों की पासपोर्ट की एंट्री हो रही है। तो अभी हमें टॉयलेट जाना था तो मैं और रोहित बड़ी मुश्किल से ढूंढते हुए एक रेस्टोरेंट में आए, लेकिन किसी को समझ में नहीं आ रहा टॉयलेट का, टॉयलेट कैसे प्रोनाउंस करें या कैसे करें। तो हमें एक उंगली भी उठाई, जब भी नहीं पता लगा। तो ये मैं ये पिक्चर देख रहा हूँ टॉयलेट की तो इसको याद करते हैं ये स्पेलिंग को कि ये टॉयलेट की ये स्पेलिंग है चाइनीज़ में। वर्टिकली लिखा है ये। तो इस समय हम gyrong टाउन में हैं और gyrong टाउन के पुलिस स्टेशन के बाहर हम सब खड़े हैं। वहाँ हमारी एंट्री हो रही है। पासपोर्ट्स हमारे ले लिए गए हैं और उस पर कुछ एंट्री कर रहे हैं। हम बाहर वेट कर रहे हैं। बड़ी मुश्किल से किसी एक रेस्टोरेंट में ढूंढ ढांड के हमने अपना थोड़ा से हल्के हुए हैं, मैं और रोहित।
मूत्र विसर्जन किया।
हाँ रोहित।
मूत्र विसर्जन किया।
हाँ मूत्र विसर्जन किया। <laughs> तो टाउन बड़ा शांत है, लगता है यहाँ कोई पॉपुलेशन भी नहीं है।
अभी।
पुलिस स्टेशन में जो एंट्री हो रही है उसमें हाफ़ एन आवर लगेगा। तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा घूम के देखता हूँ इस शहर को। gyrong के पीछे एक जेसीबी जा रहा है शोर करते हुए। तो ये भी एक रेस्टोरेंट है। बड़ा शांत सा शहर है ये, कोई इसमें भीड़ भाड़ नहीं है, लेकिन अभी लगता है हम मेन टाउन में नहीं है, हम टाउन के आउटस्कर्ट्स में हैं। तो दोस्तों देखो ऊपर पहाड़ सीनरी देखिए, और धूप इस समय बड़ी बढ़िया खिली हुई है, टेम्परेचर भी ठीक ठाक है। इस समय हमारा ऑल्टीट्यूड है two seven five zero, two seven five zero metre है। हम one eight two three metre से हमने चढ़ना शुरू किया था। और ये देखिए यहाँ पे भी एक शॉप है, देखें इधर क्या मिल रहा है। तो मेन तो हमें सिम लेना है, लेकिन सिम जब भी मिलेगा जब हमारा पासपोर्ट मिल जाएगा। और पासपोर्ट अभी पुलिस स्टेशन में एंट्री हो रहा है। तो let me see what is here. So these are jackets here.
You are here, you know English,
Yes, I know English, Hindi, Nepali.
Hindi also. You are from which place?
I am from Nepal.
Oh good, but then you are speaking very nice.
Nepali.
So you are permanently settled here.
Yes.
So is this a good standard brand?
Yes. This is a Tibetan brand, Drokpa.
Okay, Tibetan brand.
Yes.
So you have something waterproof jacket?
Oh, ये वाटरप्रूफ है इधर।
Yeah. कौन सा वाला है ये? येलो वाला?
ये वाला वाटरप्रूफ है, ऐसा वाला है, ऐसा वाला वाटरप्रूफ नहीं है।
नहीं, ये वाटरप्रूफ नहीं है, कंप्लीट ड्रेन, हैवी रेन में।
ये वाला ये वाला है, ये वाला, वो वाला,
वो येलो, येलो वाला वाटरप्रूफ है क्या?
वाटरप्रूफ है।
अभी अभी मैंने एक जैकेट देखी, ये बंदा नेपाली था और हिंदी इंग्लिश सब बढ़िया बोल रहा था। तो एक रेन प्रूफ मैंने वो देखा था अपर कवर, तो seven hundred, seven hundred yuan, तो that is so expensive. Yuan का कीमत इंडियन करेंसी में मैंने युआन इंडिया में ख़रीदा था बारह रुपये पचहत्तर पैसे में, एक युआन बारह रुपये पचहत्तर पैसे में। उस हिसाब से तो ये आठ हज़ार की जैकेट हो गई थी। आठ हज़ार में तो आपको बहुत बेहतरीन ब्रांडेड जैकेट मिल जाएगी। ये रहे बंदे, हमारी गाड़ियाँ वहाँ खड़ी हैं। अब सब लोग मेरे ख्याल से वॉशरूम भी होके आ गए। We are in China Mobile now and everybody is out to buy SIM. तो अब हम चाइना मोबाइल का सिम खरीदेंगे और फिर यहाँ से
प्लस एट डालना है चाइना कोड।
हम लोग चाइनीज़ डेटा यूज़ कर पाएँगे। और यहाँ पे बहुत सारे फ़ोन हैं, तो जिसको फ़ोन ख़रीदना है जल्दी जल्दी मेरे को मैसेज करो और मेरे को बताओ आपको कौन सा फ़ोन ख़रीदना है। प्राइसिंग का आइडिया मैं आपको देता हूँ। ये देखो, ये आईफोन है, iPhone I five, iPhone fifteen pro max two fifty six G B. Price देख लीजिए नाइन फाइव डबल नाइन, इसको तेरह रुपये से मल्टीप्लाई कर दीजिए अप्रॉक्सीमेटली युआन में कन्वर्ट करने के लिए। मेरे को कैलकुलेटर मिल गया, मैं कर, अब ये कैलकुलेटर भी तो काम नहीं कर रहा है। तो nine five double nine into thirteen equal to button कहाँ है भाई इसमें? ये है इक्वल टू। हो हो, क्या फ़ायदा है, एक लाख चौबीस हज़ार का है, एक लाख चौबीस हज़ार का है आईफोन फिफ्टीन प्रो मैक्स two fifty six G B, कोई फ़ायदा नहीं है।
क्या रेट वन का क्या रेट है? क्या
इंडिया इज बेस्ट, ईस्ट और वेस्ट, इंडिया इज बेस्ट।
Anything.
Gyirong शहर का एक सड़क देखिए और दोनों तरफ यहाँ पे शॉप्स हैं शॉपिंग के लिए, खाने के लिए। अभी चाइना मोबाइल लिया, चाइना मोबाइल का सिम लिया, तो उसके लिए इनका ना मंथली पैक होता है और वो कैलेंडर मंथ होता है हंड्रेड युआन। तो क्योंकि हमारा ये मंथ तो ख़त्म होने वाला है, तो छब्बीस अगस्त है, तो हमने दो महीने का लिया वन थर्टी युआन में। उसके अंदर सिक्सटी जी बी डेटा है। तो ये डेटा तो कोई खास काम का नहीं है, क्योंकि ना आपका यूट्यूब चलेगा, ना फेसबुक चलेगा, ना गूगल चलेगा, ना गूगल मैप चलेगा। आप थोड़ा बहुत स्मार्ट हैं तो वीपीएन के थ्रू आप ये कर पाएँगे।
तो वो अभी मेरे को ट्राई करना है। अभी तक तो मैं अपना जियो का डेटा यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप इंडियन डेटा यूज़ करते हैं जियो या एयरटेल का तो आपके सारे ऐप्स चलेंगे। बट वो बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगा और तो कोई बात नहीं है। तो इसलिए अभी मैंने कल का वीडियो भी उसी डेटा को यूज़ करके अपलोड किया था। तो यहाँ पे ना नेपाली शॉप्स भी बहुत हैं। ये देखिए, ये नेपाली खाना मिल सकता है जो मैंने नेपाल में बहुत खाया था। नेपाल दजुभा थकाली। अब यहाँ रुके हुए हैं क्योंकि एनी जो गाइड थी, वो यहाँ किसी होटल में रुकी थी, अब वो चेकआउट करने गई है। बीस पच्चीस मिनट हो गए हैं। और ये जो मोटरसाइकिलिस्ट हमारे आगे है ना, ऐसा लगता है कि जैसे हमारे वो पायलट है। <laughs> ये देखिए, ये सबसे पहले कैप्टन की कार है, मोटरसाइकिल है, फिर विकास दयाल है, फिर एक और गाड़ी है, फिर ये जी फोर अल्ट्यूरस है, ये और भी एक और गाड़ी है, और फिर ये मेरी गाड़ी है, और मेरी गाड़ी लास्ट में, और मेरे पीछे रोहित भाई की गाड़ी है जो स्वीपर है। थोड़े और नज़ारों का लुत्फ लीजिए, हम ड्राइव कर रहे हैं थ्रू जिरोंग सिटी। थोड़ा प्रोनाउंस करने में टाइम लग गया, गिरोंग, जिरोंग, ये थोड़ा कंफ्यूजन है। आगे रेड लाइट आ गई है, हर रेड लाइट पे खतरनाक कैमरे लगे हुए हैं। तो अपने आप ही सारे इंडियंस भी ना तमीज में आ जाते हैं। अपने देश में हम इधर उधर उल्टा सीधा चल देते हैं, यहाँ किसी की हिम्मत नहीं है रेड लाइट जंप कर ले।
और एक बिस्किट है।
अच्छा है, बाहर आके हम थोड़ा सीख जाएँगे, वापस आके भी शायद वो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शामिल कर लें। हॉर्न नहीं बजाना, बिना इंडिकेटर के टर्न नहीं करना, जेब्रा क्रॉसिंग पे पेडिस्ट्रियंस को इज्जत देना, रेड लाइट तो ऑब्वियसली जंप नहीं करना, सीट बेल्ट लगाना, अच्छी बात है। सीख के वापस आएँगे और अपने देश में भी ध्यान रखेंगे इस बात का। तो देखते हैं ये खूबसूरत शहर। एक सबसे बड़ी बात इस शहर की है कि ये बहुत नीट एंड क्लीन है और क्राउड ना के बराबर है। तो ये जो शहर है ये तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन में आता है। मेन मेनलैंड चाइना का शहर नहीं है ये। एक युआन की कीमत मैं आपको बता दूं, एक युआन की कीमत अलग अलग टाइम पे अलग अलग है। जब मैंने लिया था तो बारह रुपये पचहत्तर पैसे में मैंने कन्वर्ट किया था इंडिया में एक युआन। और यहाँ पे बहुत जगह ना कार्ड, अभी तक कार्ड किसी ने नहीं लिया। इवन मोबाइल जो चाइना मोबाइल शॉप पे जाके हमने चाइना का सिम लिया, उन्होंने भी कैश में ही लिया। ये बहुत थोड़ा सा ना ठीक नहीं है, कार्ड चल जाए तो थोड़ा इजी होता है, कितना कैश एक आदमी लेके कैरी करेगा।
तो अब हमने जिरोंग शहर छोड़ दिया है और हम अब ऊपर पहाड़ की, पहाड़ी के ऊपर चढ़ रहे हैं और मैं आपको व्यूज़ दिखाता हूँ, ज़रा साइड में से कैमरा करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए फिर से बादल छाने लगे हैं और ये बात आप नोट करिए हर वक्त कि हम सड़क के दूसरी तरफ गाड़ी चला रहे हैं और अभी तक तो ऐसा नहीं लग रहा है कि ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि मेरा फ्रेंड गाड़ी चला रहा है, वो ज़बरदस्ती उसने मुझसे स्टीयरिंग छीन लिया, लेकिन वो मेरे को लगता है ब्लेसिंग इन डिस्गाइज था। इससे
इससे ना मैं काफ़ी अच्छी तरीके से शूट कर पा रहा हूँ। तो देखो, सुबह मेरे को लग रहा था ये मेरे को गाड़ी नहीं चलाने दे रहा है, अब तो it's a blessing in disguise for me, क्योंकि फिर मैं ना राइट साइड पे गाड़ी को संभालना और नए नए ट्रैफिक रूल्स को देखना और साथ साथ वीडियो बनाना, फिर वो बहुत मुश्किल होता और गलत भी होता।
开始加油，验证 成功，请 开始加油，验证成功，请 开始加油。
अब हम डीजल डलवा रहे हैं, यहाँ डीजल का रेट देख लीजिए 7.95 युआन है। इसको आप करीब बारह से तेरह रुपये मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपको इंडियन करेंसी में डीजल का रेट पता लग जाएगा।
三 号箱，支付方式，支 付金额 一十 七元，谢谢 支付。
अभी मेरी गाड़ी में डीजल भरना शुरू नहीं हुआ है, तो अब यहाँ दो रेट किस लिए मैं बताता हूँ। ये है ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर तक जाने के लिए डीजल, और ये अगर आप माइनस ट्वेंटी तक जाते हैं तो यहाँ दो अलग अलग टाइप का डीजल मिलता है। तो सेवन पॉइंट नाइन नाइन, तो ये आपका ज़ीरो ज़ीरो हो गया।
验证 成功，请开 始加油，欢迎光 临 中国 石油。
अब आपका ये डीजल भरना शुरू हुआ।
验证成功，请开始加油。
एंड कार्ड लेंगे ये card?
三号箱请加注。验证成功，请 开 始加油。
Whatever it is, you got cash.
零号柴油。
That will be a problem ना।
验 证成功，请开始 加油。
So hope they will take the card.
加 油机 数 码笔 零请验证，
आपने पता कर लिया न्यू ग्लोबल चलेगा?
नीलेश का चल गया।
验证成功，请开始 加
हाँ तो फिर आपका भी चलेगा।
देखते हैं चला के।
油。便利店有各种商 品 欢迎 选购。
हाँ तो एक का कार्ड चल गया तो हमारा भी चलेगा।
验证成功，请开始加油。办理思维加油卡更加方便快捷。
तो नीचे आपका लीटर्स आ रहा है, ये नीचे लीटर्स आ रहा है, ऊपर आपका युआन में प्राइस आ रहा है।
验 证 成功，请开 始 加油。
तो अब देखो कितने लीटर ये चलेगा। So he is the guy smiling, hello. <laughs> So this, ये हमारा चाइना में घुसने के बाद पहला डीजल है। इससे पहले दो बारी हमने नेपाल में डीजल लिया था, एक बार ये लखनऊ एक्सप्रेस वे पे डीजल लिया था। देखते हैं अभी आगे। पीछे कह रहे हैं शाह साहब की गाड़ी क्यों नहीं चल रही है, कोई आइडिया है?
Card. Card what?
Okay, I thought the गाड़ी खराब हो गई हो, मैं डर गया। तो पीछे मिस्टर शाह का कुछ कार्ड का इशू है, गाड़ी तो चल रही है उसकी। ओ so make it make it forty five ना?
It's okay.
Okay fine.
We'll go. Okay.
So this is finally what we have paid. ये एक और छोटे से शहर, शहर भी नहीं बोलेंगे, छोटे से कस्बे से हम क्रॉस कर रहे हैं। और ये भी देखो कितना नीट एंड क्लीन है, दोनों तरफ शॉप्स हैं। और यहाँ ये सारे लोग ना तिब्बतन हैं जो यहाँ रहते हैं, मेनलैंड चाइना के नहीं है। और ये सब यहाँ आप देख सकते हैं उनकी वेशभूषा से, जो साइड में मेरे को दिखाई दे रही है। और अब ये शहर भी हमारा बाहर निकल गया है, अब हम आगे जा रहे हैं। और ये देखिए पहाड़, पहाड़ों का मौसम फिर से ऊपर धुंध छाई हुई है। आज हमें EBC जाने का प्लान था क्योंकि लेट हो गए, अब EBC नहीं जा रहे। ऐसा बताया गया कि उससे पहले हम रुक जाएंगे कहीं पे और सुबह EBC जाके वापस आएंगे। तो एक तरीके से ये अच्छा भी है कि उतनी हाइट पे हम नहीं सो रहे हैं, क्योंकि कई लोगों को प्रॉब्लम आ सकता था।
तो रास्ते देखिए आप चाइना के, अब ये कह सकते हैं सिंगल रोड होगी, मतलब जाने की एक आने की एक, लेकिन ट्रैफिक ठीक ठाक चल रहा है। आगे जाके फिर से कैमरा लगे हुए हैं, या कैमरेज बहुत लगे हुए हैं सड़क पे जगह जगह पे।
Have almost 300 kilometers from here to Mount Everest.
Mount Everest is 300 kilometers from here.
Yeah, yeah. At least we need five hours.
Okay. 5 hours. But we are not going to Mount Everest now.
Maybe we cannot.
We are going to stay before that
Yeah, maybe. Oh, yes. Maybe yes.
and then go tomorrow morning.
Yeah, I think that is possible.
Okay. 5 p.m. Chinese time after driving for 75 kilometers from the Chinese border, we have taken a pit stop and now Prerna is very quickly making poha for everybody.
परेशान हो गई होगी। Yeah, yeah, I'm feeling good. I'm feeling What What is the present altitude now?
So this is where we have stopped.
More than 3,000 meters. And we'll be going to 5,000 meters, 5,200.
You can see here. And Shah साहब का तो अपना किचन फटाफट बनता है, तो इट्स नाइस नाउ. और ये 360 डिग्रीज का, और ये नीलेश, नीलेश नहीं sorry, <laughs> Mallika Rajat, and uh, this is uh, Rohit taking out his 360 degree camera, and this is Kupendar and Babu Ramji, the four bikers. When bikers are going in front of me, मेरे को ऐसा लगता है कि हमें एस्कॉर्ट पायलट मिला हुआ है। जब बाइकर्स आगे चलते हैं और ये सब लोग खाना बना रहे हैं फटाफट।
चाइनीज़ टाइम के हिसाब से पाँच बज के ग्यारह मिनट हुए हैं और हम करीब 85 किलोमीटर चल चुके हैं China Border से। अब हमें इतना समय यहाँ क्यों लगा? क्योंकि हमको बीच में काफ़ी रुकना पड़ा। gyrong सिटी में भी पुलिस स्टेशन में एक घंटा हमारा लग गया, उसके बाद चाइना मोबाइल लेने में भी एक घंटा हमारा लग गया। अब यहाँ सब लोग लंच ले रहे हैं यहाँ पे और मैं अभी दिखाता हूँ कि मेरी घड़ी में ये देखो ये टाइम हुआ है और यहाँ की हाइट देखिए 4021 metre. So we are at a really great height. ये पूरा तिब्बत एक प्लेटो की तरह है। और अब मैं ना मेरी घड़ी के अंदर एक चीज़ मैं और आपको दिखाऊंगा अभी। तो इसके अंदर अब मैं जैसे ही हम चलेंगे ना, अब मैंने अपनी ये जीपीएस वॉच ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए इसमें मोटरसाइकिल फीड कर दिया है मैंने। तो अब ये पूरा डेटा रिकॉर्ड कर लेगा, पूरा सड़क भी रिकॉर्ड कर लेगा। तो ये मेरे को ध्यान नहीं रहा, ये मेरे को China Border से कर लेना चाहिए था, फिर मैं आपसे पूरा रूट भी शेयर कर लेता। और ये बाद में डाउनलोड होके मेरे फ़ोन में आ जाएगा, फ़ोन से मैं आपके साथ शेयर कर लूँगा। तो देखिए यहाँ पे कॉफ़ी, कॉफ़ी बट रही है, कॉफ़ी मैं भी ले सकता हूँ। Thank you very much, thank you brother. Coffee, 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 lemon tea है, वाह, this is lemon tea not coffee, so nice.
Lemon tea. Ah, this coffee has lemon tea.
एक और
अब इसमें गर्म पानी डलेगा और फिर एक बंदा इसको स्टर करेगा सबके लिए और फिर हमें लेमन टी मिल जाएगा। तो अभी बस यहाँ से हम चलते हैं। अभी हमारे को आधा घंटा पिट स्टॉप तो हो ही गया है। यहाँ की सीनरी देखिए, पूरा मेरे को लेह लद्दाख का नज़र आ रहा है। हैनले से चूर विलेज जाते हैं ना, एकदम ये वैसा ही है, बस ये है कि यहाँ रोड अच्छी है। और ये देखो यहाँ पे भी प्लांटेशन चल रहा है बहुत तेज़ी से। आज मौसम खुला हुआ है तो एवरेस्ट बेस कैंप तक जाने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है क्योंकि अभी बताया यहाँ से 300 किलोमीटर है, 5 घंटे की ड्राइव है। यहाँ पे वो एवरेज नहीं आता 30 किलोमीटर इन ए आवर, यहाँ पे हमारा एवरेज ज़्यादा आता है। श्रीनिवास जी की गाड़ी में तो बहुत अजूबे हैं। ये देखिए इनके पास एक जनरेटर भी था जो सुबह आपने देखा, और अब ये फ्रंट सीट के नीचे इन्होंने एक इन्वर्टर लगाया हुआ है 2 किलो वाट का। ये देखिए मतलब इस सीट के नीचे आ गया और ये प्लग है और इससे अभी अभी इन्होंने केटल में पानी गर्म किया, वो भी 3 लीटर की केटल थी। सबको लेमन टी मिल रहा है। अब ये मेरा भी नंबर आ गया है, मेरा भी नंबर आ गया। इसको थोड़ा ऊपर से पकड़ ले, नहीं तो हाथ जल जाएगा। Okay, so lemon tea is smelling nice यार, जिनके ओ वेरी गुड। अब कौन शेक कन कन कर रहा है? हुई शेकिंग? इसको कौन हिला रहा है?
नो शेकिंग, हम सेपरेट लोटे सब, सब अपना अपना हिलाए,
नहीं, इसको हिलाना पड़ेगा अपना अपना, कैसे हिलाएगा ना इधर। हाँ उसको, हाँ जी सर को देते हैं।
उंगली डालना और हिला।
सर इसको भी थोड़ा सा ऐसे एक दो बारी करना है, मिक्स हो जाएगा।
जो मल्लिकार्जुन कर रहा था। आज टरर नहीं है ना? सर एक मिनट एक देना ना मेरे को। ऐसे करेंगे एक बारी एक बारी वैसे करेंगे। हम चाइना में है तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन में। हाइट अभी है 4200 मीटर। हम 85 किलोमीटर चल चुके हैं China Border रसुआगढ़ी से। और ये देखिए यहाँ पे पिट स्टॉप लिया है सबने क्विक लंच बनाया। कितना जल्दी लंच बनाया सब अब लेमन टी पी रहे हैं और नज़ारे देखिए स्काई कितना ब्लू है। पोल्यूशन लेस देन ज़ीरो होगा यहाँ पे तो। इधर भी ट्री प्लांटेशन चल रहा है। तो बड़ा मस्त ड्राइव चल रहा है। यहाँ से एवरेस्ट बेस कैंप तक भी सड़क बन गई है। वहाँ जाने की बात हो रही है और यहाँ देख रहे हैं आप ये ड्रिप इरिगेशन हो रही है पाइप लगी हुई है। तो चाइना बहुत डेवलप है नेवरदिलेस अब ये देखिए अब सब हम लोग अब आगे निकलेंगे थोड़ी देर में चलेंगे और अभी 500 नहीं 300 किलोमीटर दूर है और पाँच घंटे ये एनी बोल रही है जो हमारी गाइड है। तो देखते हैं आगे होता है क्या क्या हम EBC जाते हैं या हम उससे पहले रुकते हैं। एक और काउंटी से हम गुजर रहे हैं तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन में और हमारा कॉन्वाय आगे चला गया सडनली रेड लाइट हो गई है और आप दोनों तरफ़ देखिए स्ट्रीट्स बहुत सुंदर हैं क्लीन है। एक और पुलिस चेक सबसे आगे वाली गाड़ी में एनी है जो सब जगह हमारा परमिट दिखाते हुए जा रही है और कितना ब्लूइश कितना क्लीन स्काई हमें दिखाई दे रहा है। अब हम एक पास के ऊपर हैं हाइट है 5200 मीटर और अब जहाँ हमने लंच लिया था वहाँ से हम काफ़ी आगे चल के आ गए हैं और थोड़ी ठंड भी लग रही है, मैं गाड़ी के अंदर जाने वाला हूँ और ये सब प्रेयर फ्लैग्स लगे हैं जैसे कि हमारे वहाँ लगा करते थे और आ, हाँ वहाँ पे बोर्ड पे लगा हुआ है देखो तो बोर्ड पे लगा हुआ है five two three six metre और मेरी घड़ी जीपीएस से कनेक्टेड है और मेरे को भी सेम दिखा रहा है five two two zero metre तो ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है। क्या ब्लू स्काई दिखाई दे रहा है। जैकेट मेरे को पहननी चाहिए थी, ठंड लग रही है, मैं फटाफट गाड़ी में जा रहा हूँ, मेरे को बहुत तेज़ ठंड लग रही है।
अभी यहाँ हमने पिट स्टॉप लिया है, इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे? कोमोलंगमा नेशनल नेचर रिजर्व, बहुत बड़ी लेक है यहाँ पर। बाकी जो बोर्ड है उसको तो हम नहीं समझ पाएँगे, चाइनीज़ में है और काफ़ी बाहर ठंड है, तो मैं तो नहीं निकल रहा हूँ क्योंकि पता नहीं तबीयत ना ख़राब हो जाए। यहाँ कॉफ़ी है, कुछ लोग अब शायद कॉफ़ी पियेंगे। मैं अल्टीमेटली गाड़ी से बाहर आ ही गया हूँ, ठंडी हवाओं को झेलता हुआ। मैंने कहा एक क्लिप ले ली जाए क्योंकि ये जो माउंटेन्स है ना यहाँ इंटरेस्टिंग लग रहा है काफ़ी। ये देखो अभी भी हम काफ़ी हाइट पे हैं, फोर फाइव नाइन ज़ीरो मीटर, और मैं यहाँ वॉशरूम ढूंढ रहा हूँ, लेकिन अब मेरे को हाँ वो मिल गया, मिल गया। वहाँ लिखा है टॉयलेट। बहुत तेज हवा है, ये हाइट काफ़ी डेंजरस है। यहाँ शॉप भी है, रेड बुल मिल रहा है इसके अंदर। तो ये मिल गया है पब्लिक टॉयलेट। तो एक तरफ विमेन, एक तरफ मेन। चलो इन्होंने फोटो बना दिया, तो मैं जाता हूँ लेफ्ट में। ओ माय गॉड, ये वाटरलेस ड्राई पिट टॉयलेट था क्योंकि इतने ऑल्टीट्यूड में और इतने ठंड में पानी वाले टॉयलेट कामयाब नहीं होते। लेह पे भी ऐसे टॉयलेट विंटर्स में होते हैं। और तो यहाँ पे क्या होता है, एक फट्टा होता है, उसके अंदर एक मोरी होती है बस, और टिश्यू पेपर होता है। टिश्यू पेपर आपको अपना ही लेके जाना है, तो नाक पे रुमाल बांध लो और चले जाओ, क्योंकि और कोई कामयाब नहीं होता। जब लास्ट टाइम मैं कैलाश मानसरोवर गया था तो इसी टाइप के टॉयलेट्स में जाना पड़ता था। अब हम फिर एक छोटे से गांव से गुजर रहे हैं। यहाँ पे सब लोगों के लिए गवर्नमेंट ने सिंगल स्टोरी हाउस बनाया हुआ है और सब घरों के ऊपर झंडा लगाया हुआ है चाइना का। तो ये तिब्बत के लोगों के लिए चाइना ने बहुत अच्छा किया हुआ है, तो सबके लिए बड़ा बहुत बढ़िया है कि सबको एक एक घर मिला हुआ है। अच्छा। तो यहाँ के लोग भी बहुत खुश हैं अपनी गवर्नमेंट से और उनको बहुत फैसिलिटीज़ दी जा रही है।
में चाइनीज़ टाइम हो गया एट फिफ्टी, रात के आठ बज के पचास मिनट, और अभी भी हम मंजिल हमारी करीब 120 किलोमीटर दूर है और धीरे धीरे अब अंधेरा छाने लगा है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। इंडियन टाइम निकालना हो तो इसमें से ढाई घंटे माइनस कर दीजिए। और अभी एक साथी हमारा पीछे रह गया है, तो अब उसके लिए थोड़ा सा हम स्लो चलेंगे जिससे कि वो हमें कैच कर ले। तो देखिए सब गाड़ियों की लाइटें ऑन हो गई हैं, आप आगे की टेल लाइट देख सकते हैं, मेरी हेडलाइट देख सकते हैं। फिर ये एक छोटा सा कस्बा आ गया है और इसके अंदर दोनों तरफ
कस्बे का नाम पता नहीं इसका।
शॉप्स हैं। कस्बे का नाम हम नहीं पढ़ सकते, कुछ ईटिंग जॉइंट्स भी हैं और यहाँ फिर से कैमरा लगा हुआ है। तो यहाँ के लोग मेरे को लगता है कि काफ़ी खुश हैं क्योंकि उनको बहुत फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं इनकी गवर्नमेंट द्वारा। अभी चाइनीज़ टाइम रात के दस बज के बीस मिनट हुए हैं और अभी भी हम अपनी डेस्टिनेशन से पचास किलोमीटर दूर है। अब वो डेस्टिनेशन एग्जैक्टली क्या है वो मेरे को अभी तक नहीं मालूम है, शायद EBC है क्योंकि वहाँ उन्होंने कोई हट बुक की हुई है। तो अभी जो ऑल्टीट्यूड है वो तो फोर थ्री फोर फोर है, अब EBC है या नहीं है अभी सब जाके ही पता लगेगा। लेकिन मैं आज का ब्लॉग बंद कर रहा हूँ क्योंकि अब बहुत लेट हो गया हूँ मैं, अब जाते ही मैं सो जाऊँगा। तो अब आगे का आज रात को हम कहाँ पहुँचे, वहाँ का क्या हाल था, वो मैं आपको कल के ब्लॉग में बताऊँगा। Thank you very much for watching, please keep supporting.